नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत करते हैं आपका आपके और हमारे YouTube channel Totalfarming में। किसान भाइयों, आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे जो कि परवल की खेती है, किस प्रकार से होती है और कैसे ये परवल को तैयार किया जाता है और परवल की कोई जड़ लगाई जाती है या पौधा लगाया जाता है, किस प्रकार से तैयार होता है, क्योंकि बहुत सारे जो छोटे किसान भाई हैं परवल की खेती करना चाहते हैं पर उनको परवल के बारे में पूरी तरह से नॉलेज नहीं है, जानकारी नहीं कि परवल को आखिर तैयार कैसे किया जाता है। तो किसान भाइयों, परवल की कोई पौधा नहीं लगाया जाता है, इसको तैयार किया जाता है। ये जो परवल हमारे खेत में लगी होती हैं, उसके जो तने होते हैं, परवल के तने निकले होते हैं, उनको लगाया जाता है और उससे ये परवल का पौधा तैयार होता है। और किस प्रकार से लगाया जाता है पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो किसान भाइयों, चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह खेती संबंधी अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहे। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, तो बात करते हैं, आपको सीधा सामने से दिखाएंगे कि किस प्रकार से परवल का जो ये तना है, इसको पौधे को तैयार किया जा रहा और कब इसको तैयार किया जाता है, कब इसको लगाया जाता है, कब इसका फल आता है और पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो किसान भाइयों, सबसे पहले देख सकते हैं, अब वीडियो में हम आपको दिखा रहे हैं, जैसे कि आप ये वीडियो में देख पा रहे होंगे, ये परवल का तना है। जो हमारी परवल की फसल है उसमें से उसके तने को निकाल लिया जाता है और इसको इस प्रकार से घुमाकर ये आप देख सकते हैं, इसको गोल करके बांध दिया गया। इसको लगाने के लिए क्या करना होता है, जो खेत होता है, खेत में इस प्रकार से गड्ढे कर दिए जाते हैं, जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं खेत में गड्ढे किए हुए हैं और ये गड्ढे इस प्रकार से किए जाते हैं और गड्ढा करने के बाद इस तने को इसमें बैठा दिया जाता है, जैसे अभी हम आपको लाइव दिखा रहे हैं सामने से कि किस प्रकार से ये तैयार किया है। जो ये तना है इसको देख सकते हैं, ये गड्ढा खोदने के बाद ये गड्ढे में इस प्रकार से डाल दिया जाता है और उसके बाद इसमें मिट्टी डाल दी जाती है। जब इसमें मिट्टी डालते हैं तो ये इस तरह से आपको ध्यान रखना कि तने को ज़्यादा चोट ना पहुंचे और इसको इस तरह से लगा के और मिट्टी डाल के इसको लगा दिया गया, ये तैयार हो गया। अब इसमें करना क्या है, जब ये पूरे खेत में आप इसको लगा लेंगे तो इसके ऊपर आपको खरफूस कोई भी, जैसे है पराली या खरफूस, गन्ने की जो पत्ती होती है, उसको डालना गुड़ाई करने से पहले। गुड़ाई कर लेंगे जब, उसके बाद इसको आपको डालना है ताकि गुड़ाई कर ले उसके बाद। और इससे क्या होगा, सबसे बड़ी बात इसमें कि आप इसमें कोई भी दवा का स्प्रे या नहीं करेंगे, इसकी आपको गुड़ाई ही करनी है। इसमें घास फूस जो भी निकलेगी उसकी गुड़ाई ही करनी है। ज़्यादा स्प्रे या दवाओं का प्रयोग करेंगे तो उससे क्या होगा कि परवल का जो तना है वो जल जाएगा।
उसके बाद ये कब लगाना है, ये आप नवंबर महीने में तैयार करेंगे। और इसमें जो खरफूस क्यों डाला जाता है, इसलिए डाला जाता है ताकि ये ठंडी में जो तना है वो ज़्यादा ठंड की वजह से सड़े ना और उसको ठंड का जो प्रकोप है उस पर लगे ना, इस वजह से वो सुरक्षित रहे। किसान भाइयों, नवंबर महीने में इसकी जो है तने को लगा दिया जाता है। और इसकी अगर फल की बात करें तो वो फरवरी से मार्च महीने में इसमें फल आना स्टार्ट हो जाता है और फरवरी मार्च में फल स्टार्ट हो जाता है। और इसकी अगर बात करें तो ये तकरीबन अक्टूबर तक इसका जो परवल है लगती रहती है। फरवरी मार्च में फल आएगी, उसके बाद अक्टूबर तक इसमें परवल लगती रहती है। अगर एक बीघे की बात करें, अगर बहुत अच्छा खेत लगा हुआ और अच्छा फल आ रहा है तो एक बीघे में दो से ढाई क्विंटल परवल पर सप्ताह पे निकलती है। और परवल की जो परवल है, परवल को एक सप्ताह पे सप्ताह पे तोड़ा जाता है, यानी महीने में चार बार परवल को तोड़ा जाता है। एक सप्ताह पे आपने परवल को तोड़ के बेच दिया बाज़ार में, तो एक सप्ताह बाद परवल फिर तैयार हो जाती है। ऐसे परवल जो है एक सप्ताह में एक बीघे में अगर अच्छी खेती है तो दो से ढाई क्विंटल निकलती है। और रेट की अगर बात करें इसकी तो बहुत हाईएस्ट अगर मार्केट में रेट है तो सत्तर से अस्सी रुपये किलो तक भी जाता है और बहुत अगर कम से कम भी रहे तो तीस रुपये किलो किलो तक रहता है। ये बाज़ार के ऊपर उतार चढ़ाव इसका चलता रहता है। तो किसान भाइयों, उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी दबा लीजिए। धन्यवाद।